रविवार को गुरुग्राम में बादल जमकर बढ़ से, 100 mm से ज़्यादा बरसात हुई, हर कोई बाटर लोगिंग में फसा रहा, सडकों पर फसा रहा, लेकिन कुड़गां विदान सभा में मजबूत दावेदारी ठोक चुके, बीजेपी के प्रदेश उपाद्यक्ष जील शर्मा को सुनने के लिए, उनके चाहने वाले सैकडों की संख्या में इस बरसात में भी नहीं रुके, आपको इस ख़वर में दिखाएंगे कि गुरुगां विदान सभा से बीजेपी की टिकट पाने के लिए मजबूत दावेदार जील शर्मा को सुनने के लिए क्यों लो हो जाता है, लोग पिछले कई सालों से इस समस्या से दोचार हो रहे हैं, शायद कमी है हमारे जिलाप्रशासन के अधिकारियों की जो ठीक तरीके से काम नहीं करते हैं, या कमी कहें कि राजनितिक पार्टियों की, हमारे राजनितिक वर्चस्व की, कि हमारे जो जन्पृति निधी हैं वो इतना वर्चस्व नहीं रखते हैं कि अधिकारियों से ठीक से काम करा सके इसलिए विधान सभा चुनाव की सुख बोगाट होते ही बीजेपी की टिकट मांगने के लिए कई नेता मैदान में उतर चुके हैं पुरगाव विधान सभा से बीजेपी के प्रदेश भराव की समस्या को जड़ से खत्म कर देंगे इतना ही नहीं जब गुरुगराम में बादल जमकर बरस रहते उस दोरान लोगों की भारी संख्या जील शर्मा को सुनने के लिए पहुँची और जनता भी ये चाहती है कि इस बार बीजेपी गुरगाव विधान सभा से जील जील शर्मा उनका ये दावा है कि वो बिना किसी समयधानिक पद के बिना किसी विधायक MP के वो जनता के इतने काम करायते हैं अगर उनको जनता विधायक बनाती है तो उन्हें और शक्ती मिलेगी और पावर मिलेगी और वो गुरुगराम के उन लापरवा अधिकारियों भ अभियान के कारेकरम आयुजित किये और इन कारेकरम में सैकडू की संख्या में गुरुगराम की जनता पहुंची जिनोंने जील शर्मा के विचार सुने और उनको आश्वासन दिया है कि अगर बीजेपी उनको टिकट देती है तो फिर वो अपना विधायक जील शर्मा को ह चुनेंगे सबसे पहले सिलोखरा गाओं में जिस दोरान बरसात हो रही थी उसी दोरान सिलोखरा के मंदिर में सैकडू की संख्या में जनता वहाँ पर पहुंची और जील शर्मा को अपना आश्वाद दिया जील शर्मा ने भी लोगों को आश्वासन दिया है कि अगर उन उनने कहा कि मा शीतला का उन पर आश्यवाद है कि वो बिना किसी पद के ही लोगों के इतने सारे काम कराते हैं लोगों की हल्प करते हैं और वो इस बार अपने लिए मा से कुछ मांग रहे हैं कि अगर उन्हें टिकट मिल जाती है तो वो जनता का और काम करेंगे जनता की से सबसे जीतने से कोई रोक नहीं सकता है जनता का तो यहां तक कहना है कि बीजेपी को इस बार केवल और केवल जी एल शर्मा को ही टिकट देनी चाहिए उन्होंने आज तक जनता के धेर सारे काम कराए हैं और उन्हें उम्मीद है कि अगर उनको शक्ति मिलती है विदाइका मिल कारकुं करते हैं मैं तो शंगर्ष का साती हों और शंगर्ष करना अमेरा जीवनका दहे बन गया लोगों के लिए भला करना लोगों की शिवा करना मेरा दे बन चुका है इसलिए बहुदवान भी मुझे साथ देते हैं और जो परिक्षा होती उसमें मुझे पास भी कर रहे हैं जब भी मैं गया चाहे गांदी नगर गया अब यहां स्चलोकरा में आये थे तो बहुत जवरदस्त भारी सापने देखा हो चारो तरफ जल भराव है गुडगाओं में लेकिन भारी संख्या में लोग यहां एकत्रत हुए यह जनता का यह लोगों का प्यार और आशिरवाद मेरी तरफ इस बात का इशारा कर रहा है कि अब की बार भगवान की किरपा और मेरी पार्टी का साथ और सयोग मेरे साथ बनेगा और लाकों वोटों से गुरगाओं विजे करेंगे अपसरो पहुआ परोस्कndar के लिए और जो चालबाज और धोका अपने जन्ता को जो दिकारी दे रहे हैं उनको सीधा करने का काम करने हैं मैं जानता हो हो रहां करके दिखाएंगे ओंसे इसे रिखारीों को सीधा करेंगे देखो जीया शर्मा जी हमारे गाउं के और अब अभी तो इतना मैंने उनको देखा है जादा नहीं देखा पर जितना देखा है तो उतना मैं कहए सकती हूँ कि भाजपा के लिए बहुच ए गाशिरुन ने दिया बताया कैसे उन्हें इस गाउं के अलावा भी पूरा राज्य है हर्याना है और हम लोग कैसे बढ़ोती तो हम लोग भी उनके साथ है इसलिए आज से नहीं जील शर्माजी चोटे-शब्स होटे थे तब से ही जील शर्माजी को हमारे घर पे हमने देखा है तो हमारे जो की होरी सिलोक्रा की और जो बाहर भी सारी समध्सा को वह फिकला रहा है और अगर वो MLA बने और हाई कमान ने उन्हें ठिकट दी तो सभी का विकास होगा पच्छी साल से हम इनको पहती लिए हैं, बड़े सभाव, बड़े सादे आदमी हैं, बड़े अच्छे आदमी हैं, इन पर कोई दाग नहीं हैं, इन्होंने हर पार्टी में काम किया है, तो बहुत अच्छे हैं, गुर्गाओं में जो भी उंदा जाता है, पहले चाय पिलाते अगर पर काम करते हैं फिर उसका नोटी देते तो मारा काम हो गया भाईया अब बैठो जाओं तो पूरा पूरा गुरुग्राओं गाओं क्या आसपास के समर्थन का बहुत बारी वेल से पार्टी इनको टिकट दे बहुत भारी वतों से विजयी बढ़ेंगे बारिश उनको आशिरवाद देती है तो फिर आने वाले समय में गुरुगाओं से इस तरह की समस्या को जड़ से खत्म कर दिया जाएगा देखना होगा कि बीजेपी किसको टिकट देती है और क्या बीजेपी ये सोच कर टिकट देगी कि कौन काम करने के इरादे से आ रहा है किसकी शवी कैसी है तो शायद इस जन समस्या का समाधान भी हो पाएगा इस ख़़र के बारे में आप हमें अपनी राइ कमेंटर के जरूर दीजेगा साथि साथ आप इस ख़़र को जरूर शे mniej color कीजेगा ताकि सबी लोगों तक सही जानकारी सही समय पर पहुँच पाए नमसकार झाल झाल